अग्षियू आज 29 अगस्ट 2023 को यह मैंतर जो है सुप्रिम कोट में लगा था यह जो इशू है यह जितने भी छटीजगर में जो बीएड श्टुडेंट का यह जजमेंट आया था सुप्रिम कोट का तो जजमेंट में अभी जजमेंट जो आया है उस जजमेंट में दोजार 28 का जो नोटिफिकेशन था सुप्रिम कोट में उसको अल्ट्रावारेस कर दिया क्वेस्ट कर दिया तो इसका आशर पूरे भारत को पड़ा है और हम जो आज अपेर हुए थे वो चटीजगर स्टेट के जो बीएड श्टूडेंट है उनकी तरफ से अपेर हुए थे 36 गल में क्या हुए 36 गल में जो नोटिफिकेशन निकाला था 2030 में उस नोटिफिकेशन में कुछ लोगों ने हाईड कोट में चैलेंज किया था कि वीएड श्टूडेंट को कांसलिंग में आप मत बठाईए आप बढ़ा है इस केस में हमने permission to file SLP Supreme Court में file किया और यह matter कल हमने बहुत मुस्किल से कल इसको file किया और आज वह mentioning करके लगवाया इसको आज matter लगा था to employment तो हमने यह बोला कि इस case में इस यह जो matter है इस matter में जो judgment आया है वो 2030 का और 2018 से लेके 2030 तक बहुत सारे स्टेट नोटिफिक्शन निकाले हैं जिसमें कि बैठें और examination में सलक्ट होएं और सलक्ट होने के बाद उनका जो counseling होती है उसमें रोग दिया गया जबकि यह judgment retrospective नहीं पास किया है कि जितने लोग एक्जाम में बैठें जितने बोलों की counseling कल होनी है कि तीस कल तीस तारीक को counseling है तीस अगस्त को उनको बैठने दिया जाए और high court को यह direction दिया है कि जो appointment हो रहे है जितने लोग के appointment हो उनमें यह clause जाला जाए कि जो भी उनके appointment हो रहे है वह outcome of the high court judgment अब high court का judgment अगर student के favor मा आता है तो बीएड जितने लोग का selection हुआ है वो cancel होके बीएड student जो लोग counseling मा आया है उन सबका selection होगा तो यह एक बहुत बड़ी great news है बीएड student के लिए और कन्या कुमारी से बंगाल की खारी तक जितनी भी बीएड के student है जिनों में 2018 से 2030 तका exam दि नहीं हो सकता और यह matter जो judgment है यह गलत judgment है इसको रिफर किया जाए तीम जड़ेंट को यह पांच जड़ेंट को यह भी हमारी prayer थी और फाइनली यह matter issue notice हो गया है और high court का high court decide करेगी इसको और जो appointment होगा उसमें यह clause डाल जाएगा कि आपका appointment जो किया जा रहा है वह appointment एक temporary appointment क किया जा रहा है जब तक कि high court का judgment नहीं आ जाता और already जो हमारी student हमें हम क्योंकि petitioner थे नहीं वहाँ respondent नहीं थे तो हमें state को जो पिटिशनर थे उनको यह direction दे दिया गया कि जितने भी respondent यहां पर है उनको party बनाए जाए तो यह भारत के जितने भी प्रिस्ट्रूटनेंट है दोजार अथारह से लिए के दोजार तेश तक उनके लिए बहुत बड़े great ने याज़ए तैंक यू